Hi everyone, welcome back in a big data analytics course. And in this course हम पढ़ रहे थे हाइव, अपाचे हाइव के बारे में। हमने पूरा स्टडी किया उसके बारे में। Now we will see the Hive के जो भी क्लाइंट्स हैं उनको एग्जामिन करने वाले हैं। तो very first client is Hive CLI, यानी कि जो भी क्लाइंट साइड के ऊपर जो भी अपन हाइव से यूजर इंटरफेस कनेक्शन होने वाला है वो डिफरेंट डिफरेंट वेज में होता है। पहला है आपका Hive CLI, यानी कि कमांड लाइन इंटरफेस यूज करता है, कमांड लाइन, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है, ये आपकी क्लाइंट साइड पर ये हो गया आपका लिनक्स में जो भी आप कमांड डालने वाले हो वो वो इंटरेक्ट हो रही है आपकी Hive CLI जो आपकी कमांड लाइन इंटरफेस है, किस पोर्शन में, हाइव के पोर्शन में। फिर आपका ड्राइवर है, तो इसकी क्यों नीड पड़ी, ताकि अपन ड्राइवर से कनेक्ट हो सके। अब ड्राइवर ही देखो जो भी डेटाबेस अपन क्रिएट कर रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं, ठीक है, और कितनी टेबल्स है, क्या है, मतलब कितने नंबर्स ऑफ डेटा है उसके अंदर, किस टाइप का डेटा, ये सारी इन्फॉर्मेशन कौन रख रहा है, आपका meta data. Data about data ही क्या होता है, मेटा डेटा, यानी कि किस टाइप का आपका डेटा है उसके बारे में कौन स्टोर कर रहा है, मेटा स्टोर यूज कर रहा है। तो ये फाइनली फिर फाइनली कहाँ पे जाएगा, अपाचे डर्बी डीबी यानी डेटाबेस के पास जाता है। तो इसके अंदर कुछ स्टेप्स होते हैं इसको परफॉर्म करने के लिए Hive CLI क्लाइंट को। तो देखो सबसे पहले सबसे पहला काम है आपको इसके जो बिन फोल्डर है हाइव का होम में, उसमें CLI सर्विस को ऑन करना पड़ेगा। जैसे ही ऑन करोगे तो हाइव के जैसे इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो आपका ये लिनक्स में ये कमांड लाइन इंटरफेस स्टार्ट हो गया है, इसका मीन्स यहाँ पर ये। फिर आपको एक कमांड डालनी है set C L I dot sorry hive dot C L I dot print dot current dot D B equal to true, यानी डेटाबेस को आपने यहाँ पर ट्रू कर दिया। इसके बाद आप यहाँ पर अपना डेटाबेस को क्रिएट कर सकते हो विथ नेम, जो भी आपको नेम देना है। इसके बाद यहाँ पर ओके लिखा आएगा कि आपकी क्वेरी अपडेट हो गई है, ओके, एंड टाइम भी शो करते जाइए some time. Now fourth step में क्या हो रहा है, आप उसको लिखोगे कि यूज डीबी, जैसे अपन एसक्यूएल में लिखते हैं कि उस डेटाबेस को अपन यूज कर रहे हैं, उसके अंदर आप जो भी फंक्शंस ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे आप कर पाएंगे। तो अब इसके अंदर हाइव के साथ क्या आएगा, इसका डेटाबेस का नेम आएगा, लाइक this hive database का नेम। देन आप क्रिएट कर रहे हो टेबल, टेबल का नेम, एंड उसके अंदर देखो आपने क्वेरी चला दी कि फर्स्ट नेम मेरा स्ट्रिंग होना चाहिए, लास्ट नेम स्ट्रिंग होना चाहिए, एम्प्लॉय आईडी लिख सकते हो, जो भी आपको लिखना है वो यहाँ पर आप सिंपली टेबल क्रिएट कर दोगे तो फाइनली आपके पास क्या लिखा हुआ आ जाएगा, ओके। अब आपका सारा कंप्लीट हो गया है। अब आपको यहाँ इससे बाहर निकलना है, किससे, हाइव से, तो आपको पर्टिकुलर डेटाबेस से बाहर निकलना है तो इसको क्विट कर दो। एंड then अगर इसको पर्टिकुलर को एक्सेस करना है तो आप ये पर, ये क्वेरी परफॉर्म करके ये कमांड लगा के पर्टिकुलर को एक्सेस कर सकते हो। नाउ सेकंड टाइप आता है इसका web browser as a Hive client. अब जैसे अगर आपको web browser as a Hive client करना है तो आपको देखो उसमें और इसमें ये डिफरेंस है कि यहाँ पर Hive web interface सर्वर को आपको एड ऑन करना पड़ता है सबसे पहले, तभी आप वेब ब्राउजर से कनेक्ट कर पाते हो। देन ये आपका CLI चलता है साथ के साथ, और दोनों कहाँ से किससे कनेक्ट होते हैं, जाके हाइव ड्राइवर से। एंड देन ये आपका मेटा स्टोर आ जाता है और वही डीबी आ जाता है। तो ये सेम प्रोसेस आपकी चलती है, ठीक है, बट इसके अंदर स्टेप्स थोड़े अलग है, मैं आपको शो करता हूँ। यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो आपकी जो भी मैंने बताया था हाइव होम का जो बिन फोल्डर है उसमें एक्सएमएल फाइल को इंश्योर करना पड़ेगा, जिसके अंदर ये हाइव क्या हो सकता है फर्दर उसको फाइंड कर सके, किसी चीज़ को और लोड कर सके। दूसरा अपन जब है ना हाइव का वेब इंटरफेस सर्वर यूज कर रहे हैं तो अपन को रिक्वायर होती है कुछ लाइब्रेरीज को, तो वो लाइब्रेरीज आप इस पर्टिकुलर साइट्स पर जाके डाउनलोड कर सकते हो। थर्ड स्टेप क्या रहेगा, हमें कुछ फॉलोइंग कमांड्स को फॉलो करना पड़ेगा ताकि अपन ए एन टी एंट को इंस्टॉल कर सके। ये सारी आपको कमांड लिखनी पड़ेगी। उसके बाद इसका एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट करना पड़ेगा आपके जावा वाले फोल्डर में जाके, एंड देन ये पूरी प्रोसेस चलती है, जिसके अंदर मेनली तो आपका कॉन्फ़िगरेशन लिस्टिंग होती है, ये इंपॉर्टेंट है। अगर आप एग्जाम में लिख के आना चाहते हो तो ये चीज़ आप जरूर लिख के आना, ये तो फिर भी आप स्किप कर सकते हो। जिसके अंदर क्या हो रहा है, प्रॉपर्टी पाथ आ रहा है, उसका नेम आ गया वार फाइल का, देन आपकी वैल्यू सेट कर दिया आपने, उसके बाद इसका डिस्क्रिप्शन दे दिया, कंप्लीट हुआ यहाँ पे डिस्क्रिप्शन एंड प्रॉपर्टी को क्लोज कर दिया। सिंपल है, प्रॉपर्टी ऑन किया, नेम आएगा, वैल्यू आएगा, डिस्क्रिप्शन आएगा, प्रॉपर्टी क्लोज। नेम में सिंपल नेम आ गया वार फाइल का, वैल्यू आ गई उसकी, मतलब कहाँ पे प्लेस है वो, एंड डिस्क्रिप्शन आ गया किस टाइप की फाइल है, and then property close. Now third है इसके अंदर Squirrel as a Hive client, ये थर्ड है, लास्ट है। इसके अंदर क्या होता है, आपको एक यूनिवर्सल एसक्यूएल क्लाइंट को डाउनलोड करना पड़ता है पर्टिकुलर सोर्स फोर्ज से। ये इनकी वेबसाइट है, वहां से जाके यूनिवर्सल एसक्यूएल आपको डाउनलोड करना है। बेसिकली क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अपन को ये एक यूजर इंटरफेस प्रोवाइड करता है ताकि अपन किसी भी टास्क को क्वेरी कर सके, डेटा को एनालाइज कर सके विथ अपाचे हाइव। बट इसके अंदर एक जेडीबीसी एपीआईज लगती है, सो डेट अपन इस ड्राइवर से कनेक्ट हो सके, तो उसके लिए जेडीबीसी ड्राइवर लगता है। Squirrel एसक्यूएल लग ही रहा है आपका, आपने कहाँ से डाउनलोड किया, यहाँ से इसको डाउनलोड कर लिया सोर्स फोर्ज से। उसके बाद आपका जेडीबीसी ड्राइवर लगता है, उसके बाद ये आपका हाइव का थ्रिफ्ट सर्वर आता है ताकि आप जेडीबीसी से कनेक्ट हो सको। इसको भी कनेक्ट करने के लिए आपको ये चाहिए, क्योंकि ये ड्राइवर है भैया तो सर्वर तो लगेगा ही। तो ये इसका सर्वर आ गया एंड ये सी एल आई आएगी, दोनों किससे कनेक्ट हो गए, ड्राइवर से। आपका मेटा स्टोर आ गया वो का वही, एंड अपाचे डीबी आ गया। तो ये था हमारा using client with the Squirrel Apache Hive. अब इसके अंदर क्या क्या स्टेप्स रहेंगे, now these are some steps to get the Squirrel running. तो उसके लिए सबसे पहले आपको ना हाइव थ्रिफ्ट सर्वर को स्टार्ट करना पड़ेगा कुछ फॉलोइंग कमांड्स को यूज करके। वो कमांड्स क्या है, देखो यहाँ पे देखो आप, ये रही। सबसे पहले ये कमांड लगेगी आपकी सर्विस की, उसके बाद आपका ये स्टार्ट होगा, पोर्ट नंबर बता देगा एंड फाइनली थ्रेड पर ये वर्क करेगा। सेकंड स्टेप में आपको लेटेस्ट जो भी आपका Squirrel है उसको डाउनलोड करना है, ठीक है। थर्ड के अंदर आपको जो भी Squirrel पैकेज पूरा डाउनलोड है उसको अनकम्प्रेस करना है जिप फाइल वाले को, ठीक है। फोर्थ में आपको न्यू के साथ इसको चेंज कर लेना है ताकि डायरेक्टरी और इनके साथ टूल्स के साथ ये स्टार्ट हो सके। फिफ्थ के अंदर आपको अपाचे के साथ इसकी डायरेक्टरी को फॉलो कर देना है सो डेट Squirrel उस पर रन हो जाए। ये सिंपल से स्टेप थे। तो ये थे हमारे कुछ Hive clients, like Hive CLI हमने देखा, web browser as a Hive client देखा and Squirrel as a Hive client देखा। होप्स आपको अब आपको क्लियर है एंड आई थिंक इतना सफिशियंट है from exam point of view. And thank you so much watching this video. Still any doubt you can ask in a comment section. Share this with your friends and like this video if you loved it. And जय हिंद जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने का।